Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज है आठ मार्च और आप देख सकते हैं कि ये बी एच ई एल का शेयर जो है चार्ट है और इसका प्राइस अभी क्या चल रहा है तो अगर आप देखें तो ये पचास रुपये के आसपास चल रहा है। पचास रुपये का आज हाई बनाया था और ये चार्ट मुझे पसंद आया, ये शेयर मुझे पसंद आया, छोटा शेयर है और बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ, मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर जो इसका जो एम का ये एक बुलिश क्रॉसओवर होता हुआ दिख रहा है। अभी दोपहर के ढाई बजे है, आज आठ मार्च को अभी बाज़ार बंद होने में एक घंटा बाकी है और ये नीट एंड क्लीन ये आप आप देख सकते हैं एम का एक बुलिश क्रॉसओवर हो गया है यहाँ पर। तो हो सकता है कि आ, इसके जो टेक्निकल चार्ट तो यही कहते हैं कि इसके अंदर आने वाले समय में एक तेज़ी बन सकती है और क्या लेवल्स हो गए और क्या स्टॉप लॉस होगा ये भी मैं आपको बता दूं। और सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे खुशी मिलती है जब अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है, मैं हमेशा जेन्युइन इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करता हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास अच्छी इन्फॉर्मेशन जाए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, मेरे जो रिसेंट वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं, पहले के वीडियो वो भी देख सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर कर लीजिए। चलिए एक बड़ा ग्रुप बनाए, so help each other. And friends, इसके जो अभी ये देखिए तो नाइन डेज़ के इसका जो ई एम ए है ये यहीं पर खड़ा है, इसी के आसपास ये जो ब्लू कलर की लाइन दिख रही है आपको, और ये इसी के आसपास खड़ा है। मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ ताकि आपको ठीक से इसके अंदर बेहतर दिखाई दे। और ये आपको आप देख सकते हैं कि अगर देखें तो ये अभी यहीं पर खड़ा है। अगर देखें तो अपने नाइन डेज़ के ई एम ए के ऊपर, जैसे ही इसको पार करेगा फ्रेंड्स अपने नाइन डेज़ के ई एम ए को, आज वॉल्यूम इसके अंदर अच्छा नहीं है, अगर वॉल अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ जैसे ही ये पार करेगा तो मुझे ऐसा लगता है कि ये फिर अपने ये जो इक्कीस दिनों का ई एम ए है इसको पार करना, जो कि फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास है, और ये ई एम ए हर दिन बदलते रहते हैं, ये भी मैं आपको बता दूँ। तो जैसे ही इसको यहाँ पर ये जाने की कोशिश करेगा, मतलब कि पहला सबसे पहला इसका जो टारगेट होगा, अगर आप करंट प्राइस पर इसको बाय करते हैं तो सबसे पहला टारगेट ये फिफ्टी टू रुपीज़ होगा। इसे टारगेट या रजिस्टर आप कह सकते हैं। और जो भी ट्रेड लें अपने हिसाब से स्टॉप लॉस नीचे एक या दो रुपये का स्टॉप लॉस ज़रूर ले, मैं हमेशा कहता रहता हूँ। और फ्रेंड्स, अगर इसके अंदर ये फिफ्टी टू रुपीज़ को अगर ये ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो इसके अंदर आराम से फिफ्टी फाइव रुपीज़ के टारगेट देख सकते हैं अगले, अगले आने वाले दिनों में। जब स्टॉक मार्केट के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है जब एक बाउंस बैक आएगा, स्टेबिलिटी आएगी, तो इसके अंदर ज़रूर एक तेज़ी बन सकती है। तो आप इसके अंदर कैलकुलेशन कर सकते हैं, करंट प्राइस से पाँच से दस परसेंट की तेज़ी बन सकती है आने वाले दिनों के अंदर, क्योंकि इसके अंदर एम का एक बुलिश क्रॉसओवर भी बना है जैसे कि मैंने आपको दिखाया। और I hope कि ये सस्टेन रहे बाज़ार बंद होने तक, और ये बाज़ार मुझे ऐसा लगता है कि ये सस्टेन रहेगा क्योंकि एक ही घंटा बाज़ार के अंदर बचा है। तो इसके टारगेट हो गए। एक और शेयर मैं आपको बताना चाहता हूँ, और ये दूसरा शेयर है Nagarjuna fertiliser. आप देख सकते हैं इसके अंदर भी अभी इसका करंट प्राइस है ये तेरह रुपये के आसपास है और इसके अंदर साढ़े छः परसेंट की बढ़त है। इसने आज लो बनाया था साढ़े बारह रुपये के आसपास और रिसेंटली ये अगर देखें तो काफ़ी अभी बढ़ चुका है। ये दस रुपये मैं यहाँ पर लिख दूँ, पच्चीस पैसे का लो बना के अभी चार दिन पहले ये यहाँ से भागा है।
तो आप चाहे तो इसके अंदर वेट कर सकते हैं। और अगर वेट करने का अगर देखें तो बारह रुपये से साढ़े बारह रुपये के आसपास इसके अंदर आप बाइंग कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं। और मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूँ फ्रेंड्स कि ये कंपनी जो है ये लॉस मेकिंग कंपनी है, ये मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है और इसके अंदर सिर्फ आप एक मोमेंटम प्लेयर ही होता है। तो मतलब कि ये अभी तेज़ी के मूड में है, तो इसके अंदर सिर्फ एक ट्रेडिंग के हिसाब से आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, सिर्फ ट्रेडिंग के हिसाब से। और अगर आप चाहे और इसके अंदर स्टॉप लॉस लेकर ही काम करें, अगर आप स्टॉप लॉस ले सके तो ही इसके अंदर खरीदी बाइंग आप करना, मतलब कि अगर देखें तो इसमें अंदर फंसना मत लॉन्ग टर्म के लिए। तो इसके अंदर स्टॉप लॉस क्या ले सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूं कि ये जो नाइन डेज़ का ईएमए है ये हर दिन बदलता रहता है, ये भी मैं क्लियर कर दूं। ये ग्यारह रुपये अस्सी पैसे के आसपास है। अगर आप इस करंट प्राइस के अंदर बाइंग करते हैं तेरह रुपये के आसपास, तो आप देखें तो ये इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज है, मतलब कि बारह रुपये के आसपास यहाँ पर आप एक अपना स्टॉप लॉस ले सकते हैं। ध्यान से आप नोट कर लीजिए जो मैं आपको लेवल्स बताता हूँ। अगर आप तेरह रुपये में बाइंग करते हैं तो बारह रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस जहाँ भी आपको ठीक लगे, दस पाँच दस पैसा ऊपर नीचे स्टॉप लॉस लेकर काम करें। और अगर आप नीचे में बाइंग करते हैं, अगर आप वेट करते हैं साढ़े बारह से बारह रुपये इस लेवल के आसपास अगर आप बाइंग करते हैं तो आप इसके अंदर साढ़े ग्यारह रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस ले सकते हैं फॉर टारगेट ऑफ। ऊपर में देखें तो ये रिसेंटली अभी यहाँ पर इसने हाई हाई बनाया था, मतलब कि चौदह रुपये, उससे ऊपर देखें तो साढ़े चौदह साढ़े चौदह रुपये, और ये अभी अभी पिछले दिनों में जो हाई बनाया था फाइनल टारगेट पंद्रह रुपये के आसपास। ये यहाँ तक ये तीन टारगेट हो इसके, या फिर रजिस्टर कर लीजिए, यहाँ पर ये जा सकता है आने वाले दिनों में। और मैंने जो स्टॉप लॉस और आपको जो सपोर्ट दिखाई वो लेवल भी आप ज़रूर एक नोट कर लीजिए। और अगर मैं हमेशा सलाह देता हूँ एक चीज़ और ध्यान रखिए, आप अगर चाहे तो दो से तीन टुकड़ों में बाई कर सकते हैं किसी भी स्टॉक को। इससे आपको जो है एक बेनिफिट होता है, आप स्टॉक को, आप स्टॉक की एवरेज मिलती है आपको। मतलब कि अगर आपको दस हज़ार रुपये बाई करना है तो आप इसके अंदर दो से तीन टुकड़ों में बाई कर सकते हैं, पाँच पाँच हज़ार करके या दस दस हज़ार, तीन तीन हज़ार रुपये करके। तो अगर वीडियो ये आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए, और मेरे लेटेस्ट वीडियो ज़रूर देखें। एंड स्क्रीन में मेरे लेटेस्ट वीडियो है, अगर आपको कुछ बाइंग करना है तो आप इसके अंदर आप अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। ओवरसोल्ड कई शेयर है जिसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं, और मेरे चैनल को भी आप ज़रूर चेक कीजिए और दूसरे वीडियोस भी देखिए। अगर आपको अच्छा लगा तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you for watching this video friends.